नमस्कार साथियों सौटेंड हुष ठीकमगर के यूटूब चैनल पर मैंके चोरसी आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों आज का हमारा डिक्टेशन उपी सुकला से 400 सब्दों का लिया गया है तो वीडियो के अंत में डिक्टेशन को लाइक करें कमेंट करें और सेर करना ना भूलें यदि आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबादें डिक्टिशन सुरूं करते हैं तीन सेकेन बाद स्टार्ट माननिय महुदे एस सदन के दस सदस्यों ने जिस महत्पूर्ण प्रस्ण को जिस करुणा जनक प्रस्ण को इस सदन में उठाया उसकी बारी में मैं निविदन करना चाहता हूं की यह 10-12 सदस्यों की चिन्ता का विशय नहीं है मेरे खयाल में यह पूरे राष्ट्र की चिन्ता का विशय है इसलिए इस प्रस्ण को राष्ट्रिय दस्टी से सोचना चाहिए और इसी दस्टी को सामने रखते हुए इसके समाधान का जर्या सोचना चाहिए मैंने इस प्रस्ण को इसलिए राष्ट्रिय प्रस्ण कहने की हिम्मत की है की जिन लोगों को बशाने की जिन लोगों को तकलीफों की यहां चायचा की गई है उनमें से ज्यादातर बे लोग हैं जिन्होंने हमारे राष्ट की सुरक्चा, हमारे राष्ट की इजद और हमारे राष्ट की गौरों को बचाने में अपनी जान की वाजी लगाकर हमारी सेनाओं की सहायता की है पैरा इसलिए मैं कहता हूँ की उनके गौरों की जो गाथाएं हैं बेहमारे राष्टी इतिहाश का एक अंग बन चुकी है ऐसी हालत में अगर समय रहते हम उनकी सहायता नहीं करते उनकी समस्याओं का समाधान नहीं करते तो हमारा जो इतिहास है वह हमको कभी माफ नहीं कर सकेगा मैं अपने सासन से यह कहना चाहता हूँ की इस बारे में सासन का जो दश्टी कौर है वह कोई ज्यादा अच्छा दश्टी कौर नहीं है मैं कहना चाहता हूँ की ये ऐसे लोग हैं जिन्होंने राष्ट की पतिष्ठा के लिए इस देश की सहायता की है उनके उपर हम लोगों को गर्व है और उन लोगों के बारे में मैंने श्वैम इस प्रकार के प्रमारपत देखे हैं जिन्में हमारी सेना के सरवुच अरिकारियों ने इस बात को प्रमारपत किया है कि इन लोगों ने सेना की बहुत ही जवएदस्त सहायता की है और अपने जीवन का खत्रा मूल लेकर हमारे देश की सुरक्षा के लिए काम किया है ऐसे लोगों को अधिक से अधिक सहायता दी जाने चाहिए इस समय केम्पों के अंदर उनकी जो दैनी एस्थिती है उसको ततकाल ठीक किया जाना चाहिए मैंने शुना है कि सासन ने जो निर्धारित किया है उसके अनुशार भी उन्हें वस्तुएं नहीं दी जाती है और कहा यह जाता है कि यह वस्तुएं नहीं मिल रही है इसलिए आप पैसे ले लीजिए कितने आशर की वात है कि अगर बाजार में चीजें नहीं मिल रही है तो वे कहां से खरी देंगे धन्यवाद